एक शोध के मुताबिक शादीशुदा मर्दों के अंदर एंटी सोशल बिहेवियर, जिसमें खासकर लाइंग बिहेवियर सबसे ज्यादा कम पाया गया है एज कंपेयर टू जो लोग अनमैरिड हैं। यहां पर इस चीज का मैं खास कारण पूछना चाहूंगा आपसे, अ, क्या जिम्मेदारियों का बोझ इस बिहेवियर को कम कर देता है?
जी हाँ देवेश, जिम्मेदारियों का बोझ कह लो या आप जिम्मेदारियों का अवेयरनेस कह लो कि जब हम जिम्मेदार हो जाते हैं, जैसे मैच्योरिटी की हमने बात की थी, तो एक मैच्योरिटी की फॉर्म आती है और हम जान जाते हैं कि झूठ बोलना इससे कोई ज़्यादा फायदा होने वाला नहीं है, इसलिए हम उस चीज़ को अवॉइड करना शुरू करते हैं।
जी। जी। हाँ हाँ। जी। जी। जी, डेफिनेटली। हम्म हम्म
नॉर्मली देखा गया कि मैरिड मैन जो हैं और ख़ासतौर पर पेरेंट्स जो जिनके बच्चे हो चुके हैं, उनमें ऑटोमेटिकली झूठ बोलने की जो संभावना है वो कम होती जाती है।
हम्म जी। हाँ हाँ। क्योंकि कहीं ना कहीं वो अपने बच्चों को भी एक बेहतर सीख, एक बेहतर सामाजिक बिहेवियर देना चाहते हैं। यहाँ पर हरीश जी हमारे साथ हैं। हरीश जी सवाल पूछें।
हाँ, मैं आपके एक्सपर्ट से थोड़ा शेयर करना चाहता हूँ कि आदमी जब झूठ बोलता है या तो डर के कारण या लालच के कारण या स्वार्थ के कारण, और कोई चौथा कारण मेरे हिसाब से नहीं होता।
जी। जी। जी।
और ये हमारे आज के समय में जीवन शैली का एक हिस्सा बन गया है, इसलिए झूठ तो अब बड़ा मुश्किल है इससे निदान पाना।
हम्म हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल सही बात शेयर करी है यहाँ पर इन्होंने। ये मुख्य कारणों में से है किसी भी चीज़ का लालच, किसी भी चीज़ को पाने की कोशिश, क्योंकि हम ज़्यादातर अपनी एबिलिटीज़ को आंक नहीं पाते, हम अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं और बेहतर साबित करने की कोशिश में झूठ बोलना शुरू कर देते हैं।
देवेश जी, कॉलर जो अभी हमारे साथ थे उनसे बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने कि आजकल हमारी जीवन शैली का भाग बन गया है, लेकिन अगर मैं उनसे एक क्वेश्चन पूछूं कि क्या वो हम अपने बच्चों को ये सिखाना चाहेंगे कि झूठ बोले और आगे बढ़े, हम में से कोई भी नहीं चाहेगा।
हम्म, हम्म,
जो कि हम चाहते हैं, जैसे बिल्कुल ठीक बोला उन्होंने, बिल्कुल सही बात है कि पार्ट बन गया है, लेकिन हम अपने बच्चों को ये ट्रांसफर नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि बेसिकली हम जानते हैं कि इसके रिपरकशंस क्या हैं, इसके भुगतान हमें करना पड़ेगा, तो हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारे बच्चे ये सीखें।
हम्म, जी बिल्कुल। हम्म, हम्म,
तो इसलिए ये देखने से पहले कि हम झूठ का बढ़ावा दे रहे हैं या नहीं दे रहे, हमें खुद को चेक करना पड़ेगा कि किस किस लेवल पे हम झूठ बोलते हैं और कहाँ कहाँ अवॉइड कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, तो इस नेचर को डेफिनेटली हम सभी को अवॉइड करने की जरूरत है। यहाँ आराधना जी भी हैं। आराधना जी ये सवाल पूछें।
जी सर, मैं ये पूछना चाहती थी, मेरा बेटा है एटीन इयर्स का, वो मैं जैसे झूठ तो नहीं बोलता पर उसकी कथनी और करनी में काफी अंतर है।
हम्म,
जैसे वो पढ़ाई में तो ठीक है पर बोलता है कि मैं फाइव ओ क्लॉक पे उठूंगा, पर कभी नहीं उठ पाता है।
हम्म।
इस टाइप से कभी मेरे को डाउट होता है कि वो यानी कि झूठ बोल रहा है कि इसका बिल पावर नहीं है, तो इसको मैं कैसे वॉच करूं?
जी बिल्कुल आराधना जी, मुझे लगता है कभी-कभी हम अपने बच्चों से बहुत ही ज़्यादा उम्मीदें लगा लेते हैं, हमारी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, वो भी कभी-कभी हमें इस बात को सोचने पे मजबूर करती हैं कि हमारे जो बच्चे हैं वो झूठ बोलने की कोशिश कर रहे हैं?
देवेश जी, यहाँ स्पेस का बहुत महत्व है। हम शादीशुदा ज़िंदगी में बात करते हैं कि हस्बैंड वाइफ का रिलेशन बहुत नज़दीक होता है, वहाँ भी स्पेस चाहिए होता है, बच्चों के बीच में भी स्पेस चाहिए होता है, और खासतौर पे 18 इयर्स का जब इनका बच्चा है, जबकि टीन एज की लाइफ है, वहाँ पर बच्चों को स्पेस देना बहुत ज़रूरी है।
जी।
और स्पेस का मतलब ये है कि वो अपने तरीके से सोच पाएँ और अपने तरीके से कामों को कर पाएँ। हर चीज़ का उनके साथ, अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करना या हर चीज़ का बताना, हमें ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि वो हर चीज़ हमें बताएंगे।
जी। जी।
अगर हम अपनी पुरानी ज़िंदगी को देखेंगे तो हम, हम भी ऐसा ही करते थे।
जी, बिल्कुल।
तो हमें जो स्पेस देना है बच्चों को, हम जितना स्पेस उन्हें देंगे उतना बिलीफ उनके अंदर डेवलप होगा हमारे प्रति और उतना कम झूठ बोलेंगे वो।
हम्म। जी बिल्कुल। और यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि Lying behaviour अपने आप में एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर बन जाता है लोगों में, और लो सेल्फ एस्टीम यानी कॉन्फिडेंस की कमी, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है लोगों में झूठ बोलने की आदत के पाए जाने का। यहाँ पर मुकेश जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। मुकेश जी सवाल पूछें।
पूछना चाहता हूँ कि जो झूठ बोलते हैं, इनकी सुबह सुबह भगवान के ऊपर वाले का भी सबका नाम लेते हैं और ये फिर और बच्चों के सामने धूप बत्ती करते हैं, सब कुछ करते हैं, फिर थोड़ी देर में ही ये लोग बदल जाते हैं।
हम्म।
ये इनका करना सही है गलत है आपके हिसाब से?
जी डेफिनेटली बिल्कुल ही गलत है इस तरह का बिहेवियर, क्योंकि सामाजिक तौर पे और किसी भी रूप में हम इस बिहेवियर को नहीं अपना पाते हैं।
देखिए, कथनी और करनी का जहां तक सवाल है वो इसमें बहुत लागू होता है, क्योंकि बिल्कुल सही कहा इन्होंने, हम सब कुछ करते हैं, पूजा भी करते हैं, सब करते हैं, और बाद में जब बात आती है बिहेवियर की तो हम झूठ बोलना शुरू करते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन यहाँ पर एक चीज ध्यान देने वाली है कि झूठ हमारी लाइफ में इस तरह गुथ गया है, इस तरह बीच में आ गया कि हमें पता ही नहीं लगता कि हम झूठ बोल रहे हैं।
जी।
हम छोटी छोटी बातों में झूठ बोलना शुरू करते हैं। फोन आया है तो हम झूठ बोलते हैं, कोई, अ, किसी कोई घर पे मिलने आने वाला तो हम झूठ बोलते हैं, हम कहीं जा रहे हैं मिलने के लिए तो हम झूठ बोलते हैं, और हमें पता ही नहीं लगता कि कब वो एम्बेड हो जाता है हमारी लाइफ में, और धीरे धीरे ये चीज बच्चों में ट्रांसफर होती है।
जी।
आप रिस्पेक्ट खोते हैं सबसे पहले, क्योंकि बच्चे जान जाते हैं कि उनके पेरेंट्स, अ, सच नहीं बोल रहे, और ये, ये चीज कि हाँ झूठ बोलना जायज है, ये बच्चे अपना लेते हैं, और फिर आपको परेशानी होती है कि मेरे बच्चे मेरे से सच क्यों नहीं बोलते।
हम्म। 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 बिल्कुल। यहाँ महेश जी मैं आपसे एक बात और जानना चाहूंगा, जो पार्टनर या relationship में जो भी लोग होते हैं, चाहे बीवी हो या कोई भी और दूसरा relationship, वहां पर जब शक आ जाता है, लोग शक करने लगते हैं अपने पार्टनर पे, तो देखते हैं कि मर्दों की जिंदगी में झूठ एक बहुत ही बड़ा रूप अपना लेता है और वो घर पे भी झूठ बोलना शुरू कर देते हैं।
देखिए, मर्दों की ज़िंदगी में ज़्यादा क्यों आता है, क्योंकि हम लोग बाहर जाते हैं, काम करते हैं, ज़्यादातर आउट सोशल में रहते हैं, क्योंकि औरतों के पास और भी बहुत सारे काम होते हैं, घर में बच्चे संभालने हैं, काम भी करना है, तो उनका एक दायरा लिमिटेड मान के चलिए।
जी। हम्म। हम्म। जी।
हम बहुत आगे जाते हैं, हम बहुत खुल के रहते हैं, तो वहाँ पर शक की गुंजाइश बढ़ जाती है।
हम्म। जी। जी।
लेकिन वो शक एक ऐसी दरार पैदा कर देगा आपके मन में कि आप उन चीज़ों को घर में बताना बंद कर दोगे, और बताने बंद करने का मतलब यह है कि आप झूठ बोलना शुरू कर दोगे।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
तो ये चीज डेवलप होती है शक से। शक का भी जिक्र किया आपने, ये बहुत ही मैच्योर कारण है इस चीज को डेवलप करने का कि झूठ बोले या ना।
बिल्कुल, तो यहाँ बहुत ज़रूरत है हम सभी को अपने relationships के अंदर जिम्मेदारियों को बांटने की और बातों को जितना हो सकता है शेयर करें, एक ट्रांसपेरेंसी बनाकर रखें relationship में, ताकि शक कभी भी पैदा ना हो सके। एक ब्रेक लेंगे यहाँ पर, बने रहें हमारे साथ।
जिंदगी में झूठ बोलना कभी भी एक विकल्प होता है हमारे पास। हम हमेशा देखते हैं कि सच और झूठ में हमेशा हमें एक चॉइस मिलती है। अभी हमारी जिम्मेदारी है कि हम किसे चुनें, सच को अपनाएं या झूठ का साथ दें। यहाँ पर मधु जी हमारे साथ जुड़ गई हैं। मधु जी, सवाल पूछें।
जी मेरा एक मैं ये कहना चाहती हूँ कि घर का और समाज का माहौल इतना खुलापन होना चाहिए जिसमें कोई भी चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो अपनी गलतियों को स्वीकार करने में उसको कोई झिझक ना हो, उसको ये डर ना हो कि मेरा मजाक उड़ाया जाएगा या मुझे क्रिटिसाइज किया जाएगा।
जी। हम्म। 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 जी।
और दूसरी बात यह है कि जो हमारे अधकचरे धार्मिक नेता हुए हैं वो सदियों से स्त्रियों के प्रति एक दुष्प्रचार सा उन्होंने फैलाया हुआ है कि स्त्रियों का तो पता ही नहीं वो कैसी होती है, उन्हें तो भगवान भी नहीं जान सकता।
हम्म। हम्म।
जबकि हमारे शास्त्र कहते हैं कि स्त्रियां ज्यादा सत्यपरायण होती हैं और वो ज्यादा पवित्र होती हैं, क्योंकि इंद्र भगवान ने स्त्रियों को ये वरदान दिया है कि वो हर मासिक धर्म में उनके सब पापों से वो धुल जाती है।
जी बिल्कुल। जी। बिल्कुल मधु जी, हम आपकी बात से पूरी तरह सहमत हैं। बिल्कुल मेंस में हमारी यही कोशिश रहती है, हम यही इस जुझारूपन से इस कोशिश में लगे रहते हैं कि किस तरह इस डिफरेंस को, पुरुषों और स्त्रियों के बीच के इस डिफरेंस को हम कम कर सकें और उनके रिश्तों में सही तालमेल बना सकें। जिस तरह से उन्होंने सही बात की कि रिश्तों में ट्रांसपेरेंसी जितना हो सकता है बरकरार रखें। यहाँ Mahesh जी, मैं आपसे एक खास बात ये पूछना चाहूंगा कि प्रोफेशनली किसी भी मर्द को करियर वाइज आगे बढ़ने के लिए या दूसरों से बेहतर बनने के लिए क्या झूठ का सहारा लेना बहुत जरूरी हो जाता है?
देवी जी, नॉर्म्स क्या कहते हैं?
हम्म।
नॉर्म्स हमने बनाए हैं और हम उनको ऐसे मान के चलते हैं कि वो सोसाइटी ने बनाए हैं। जैसे मधु जी ने भी कहा कि सोसाइटी या समाज हमारा ऐसा होना चाहिए कि गलतियों को वो करें।
हम्म। जी। जी।
शुरुआत हमसे होती है। आज अगर इस मेंस प्रोग्राम को देखने के बाद एक भी मर्द ये डिसाइड कर लेता है कि कल मैं वो झूठ जो लगातार बोलता आ रहा हूं उसको कर्ब करूंगा, उसको नहीं बोलूंगा, तो आप मानिए कि रियली में समाज में बदलाव आएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
समाज में बदलाव ऐसे नहीं आएगा कि हम सोचें।
हम्म।
प्रोफेशनली करियर के अंदर भी झूठ बोलना, एक सीढ़ी चढ़ने के लिए झूठ बोलना जरूरी है या नहीं है, ये उसके विवेक पर निर्भर करता है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
अगर उसकी शुरुआत झूठ से हुई है तो वो बहुत बुरी तरह वेब में फंस चुके हैं, उनको वहां से बाहर निकलने के लिए टाइम लगेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि आप झूठ बोल के ही ऊपर बढ़ सकते हैं।
क्योंकि एक कल्चर सा देखा जा रहा है आजकल लोगों में, लोग फेक प्रोफाइल बनाते हैं अपने और उन्हीं के जरिए आगे जॉब अपॉर्चुनिटीज पर अप्लाई करते हैं।
देखिए, रियल सक्सेसफुल लोग जो हैं, अगर आप उनको देखेंगे तो कभी भी वो फेक चीज से आगे नहीं बढ़ते।
जी, डेफिनेटली।
अगर आप इसको मेटलाइज करना चाहते हैं, लाइफ के अंदर लाना चाहते हैं, तो आप इसको अप्लाई करके देखें।
हम्म। हम्म।
कल से ही आप सच बोलने की कोशिश करें।
हम्म।
मैं गांधीगिरी की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ एक जमीर की बात कर रहा हूं। आप अपने कॉन्शियस को पहचानें, उसकी बात सुनने की कोशिश करें और आप देखेंगे कि आपकी अंदर से जो वाइब्रेशंस निकल रही हैं वो आपको कहां तक लेके जाएंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिन लोगों में हीन भावना होती है, जो लोग अपने सेल्फ कॉन्शियस को लेकर बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं, उसके बारे में बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं और उसी कोशिश में, उसी चीज़ को दबाने की कोशिश में वो झूठ का सहारा लेते हैं। किस तरह उन लोगों को इस फीलिंग से बाहर आना चाहिए कि वो झूठ का सहारा ना लें?
देखिए, सबसे पहले उनको अपनी, अपने को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मैं जैसा हूं वैसा बेस्ट हूं।
हम्म। बिल्कुल।
उसके लिए उस एक्सेप्टेंस, जब तक वो एक्सेप्टेंस नहीं आएगी तब तक वो इमिटेट करेंगे, और इमिटेशन का ही दूसरा रूप झूठ है।
जी बिल्कुल।
जो है आप पहले उसको एक्सेप्ट करें, यानी knowing your true self is important. सबसे पहले अपने आप को पहचानें, उन क्वालिटीज को, उन वीकनेसेस को जो आप समझते हैं उनके ऊपर काम करें, लेकिन दूसरों को इमिटेट ना करें।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
इमिटेशन में हमेशा झूठ सामने आएगा।
बिल्कुल, क्योंकि जब हम किसी के दूसरे के व्यक्तित्व को अपनाने की कोशिश करते हैं तो हम असलियत में अपना व्यक्तित्व खो बैठते हैं। यहाँ पर जो रिश्तों में लोग होते हैं, रिलेशनशिप्स के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोब करना, बहुत ज़्यादा किसी भी बात को लेकर सवाल जवाब करना, वो भी कभी-कभी इरिटेशन के कारण के साथ-साथ उस चीज़ से दूर भागने की कोशिश में मर्द झूठ बोलना भी शुरू कर देते हैं।
बिल्कुल ठीक है देवेश जी, इसमें अंदर एक थोड़ा सा और एडिशन मैं डालना चाहूंगा कि जिस चीज को आप जितना पकड़ने की कोशिश करते हैं वो उतना दूर आपसे जाती है। रिश्तों में स्पेस ना होने की वजह से ही झूठ बोलने का बहुत बढ़ावा मिलता है कि वाइफ हस्बैंड पे विश्वास नहीं करती, हस्बैंड वाइफ पे विश्वास नहीं करते हैं, वो इतना पॉजिटिव रहते हैं कि हर बात उन्हें पता होनी चाहिए।
जी। जी। जी।
तो उस टाइम पर वो स्पेस ना मिलने के कारण अपने आप को झूठ बोलने की स्थिति में पाते हैं। तो एक दूसरे पर विश्वास सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक दूसरे को स्पेस दे पाए, एक दूसरे पर विश्वास कर पाए, तो ये फीलिंग्स अपने आप खत्म हो जाएंगी।
जी। बिल्कुल, यहाँ क्योंकि विश्वास हर रिश्ते की बुनियाद होती है और इसी के साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि क्योंकि कुछ पुरुषों की आदत होती है, मर्दों की खास टेंडेंसीज होती हैं, वो सरप्राइजेस देने में बहुत बिलीव रखते हैं, बहुत विश्वास रखते हैं। तो जो उनके पार्टनर हैं, अगर कुछ फिशी देखते हैं वो, अगर कुछ उनको ऐसा महसूस होता है कि, कि हमारा पार्टनर कुछ छुपाना चाह रहा है, तो कुछ वक्त के लिए उसको नज़रअंदाज कर देना ठीक रहता है, क्योंकि हो सकता है वो एक सरप्राइज का ही हिस्सा हो।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि सरप्राइजेज लाइफ में बहुत अच्छे मोमेंट्स लेके आते हैं।
बिल्कुल।
तो कई बार अगर ऐसा आपको महसूस हो रहा है कि कुछ छुप रहा है तो let it be, let it be.
बिल्कुल। वेल Mahesh ji, मेंस में इस हेल्दी डिस्कशन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you Devesh, thank you.
Well सत्य में।